Hello everyone, welcome to unboxing everystuff. आज हम लोग रिव्यू और Unboxing करने वाले हैं यही हैंड गेस्चर ड्रोन। तो आप इस वीडियो को एंड तक देखते रहिए, लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जल्दी से कर दीजिए। तो आप देख सकते हैं ये मैंने ऑर्डर किया था अमेज़ोन से, आज ही मुझे डिलीवर्ड हो गया है। और ये एक बड़े से बॉक्स में आपको देखने के लिए मिलता है जिसमें आप हैंड गेस्चर से इसे कंट्रोल कर सकते हैं। मैंने इसे उड़ाया भी है एक बार और आपको मैं रिव्यू दूंगा कि ये वर्थ है कि नहीं। तो यहाँ इस साइड पे आपको सारे सेंसर्स के बारे में बताया गया है। इसमें बेसिकली आपको जायरोस्कोप की मदद से आप इसे कंट्रोल कर सकते हैं इस ड्रोन को। काफ़ी हैंडी है, पर प्राइस के हिसाब से इसका प्राइस थोड़ा ज़्यादा है। चलिए हम लोग इसको निकाल लेते हैं। और ये proudly made in India product हम लोगों को देखने को मिलता है, तो ये काफ़ी अच्छी बात है। बहुत सारे ड्रोन्स आपको चाइनीज़ देखने को मिलते हैं, पर ये एक इंडियन है। तो सबसे पहले हम लोगों को ऊपर देखने को मिलता है ये एक ड्रोन, जो कि एक येलो कलर में है और ये काफ़ी अच्छी डिज़ाइन इसके अंदर हम लोगों को देखने को मिल रही है। और इसकी बैटरी चार्ज करके देखेंगे कि इसकी लाइटिंग कैसी इसमें की गई है। और यहाँ पे अंदर हम लोगों को एक पैकेट देखने को मिलता है जिसके अंदर हम लोगों को battery plus screwdriver plus extra propellers आपको देखने के लिए मिलेंगे। और यहाँ पे रखा हुआ है हमारा हैंड रिमोट, जो जिससे आप कंट्रोल कर सकते हैं ड्रोन को। वो एक काफ़ी इजीली आप गेस्चर्स, ज़्यादा मुश्किल गेस्चर्स इसमें नहीं है, सिर्फ आपको ऊपर डाउन करके इसको कंट्रोल करना है। वो मैं आपको दिखाऊंगा, वीडियो को एंड तक देखते रहिए। और ये इसका मैनुअल है जिसके पीछे काफ़ी अच्छी चीज़ लिखी हुई है, प्राउड टू बी इंडियन। वो एक मुझे काफ़ी अच्छी चीज़ लगी क्योंकि ज़्यादातर ड्रोन चाइनीज़ ही होते हैं। और ये एक हम लोगों को मिल जाता है रिमोट, जिसके आप यूज़ करके वन टैब टेक ऑफ कर सकते हैं उसको। तो अब देख लेते हैं हमारे ड्रोन को, जिसके अंदर ये पैकेट मिला है। और यहाँ पे हम लोगों को पहले battery and charger plus drone का चार्जर, दो दो चार्जर हम लोगों को देखने को मिलेंगे, पर अडेप्टर नहीं है। और ये एक बैटरी हम लोगों को देखने को मिलती है जो कि है सेवनटीन एम एच की, जो कि आपको ज़्यादा नहीं टेन मिनट्स का फ्लाइट टाइम आपको देखने को मिलेगा। और यहाँ पे हम लोग को पहला ये चार्जर मिलेगा। ये आपको अडेप्टर, आप किसी भी अडेप्टर में लगा के ड्रोन को चार्ज करना है, इससे इसे आप कनेक्ट कर देंगे आपकी बैटरी में, फिर ये चार्ज हो जाएगा। और सेकंड अडेप्टर मिलता है आपको ये आपके रिमोट के, हैंड रिमोट के लिए। और यहाँ पे एक्स्ट्रा प्रोपेलर है। तो ये है हमारा ड्रोन।
मुझे इस प्राइस के हिसाब से इसकी डिज़ाइन बहुत ही अच्छी लगी। नीचे की तरफ रबड़ लगी हुई है जिससे प्रोटेक्टेड रहता है और यहाँ पे हर साइड लगी हुई है लाइट्स और यहाँ ऊपर वाले बटन से ऑन होता है। यहाँ पे आपको बैटरी डालनी पड़ेगी इसके नीचे साइड में और यहाँ पे इसको कनेक्ट करने हैं। देख सकते हैं मैंने इसे पहले से कनेक्ट करके रखा हुआ है। इसके अंदर आपको ऐसे प्रेस करके इसके अंदर डालना है, फिर आप आगे वाले बटन से इसको ऑन कर दीजिए तो फिर ईजिली ऑन हो जाएगा। फिर आती है बारी इसकी हैंड गेस्चर रिमोट की। तो इसको आप चार्ज कर सकते हैं इजीली। यहाँ पे स्कॉट दिया गया है। इसकी खास बात है क्योंकि आपको ये ए, एक बार चार्ज करने पे आप इसे लगभग एक दो दिन उड़ा सकते हैं इसके रिमोट को, पर ड्रोन आपको सिर्फ टेन मिनट का फ्लाइट टाइम ही देगा। और इसका, इसकी प्राइस की बात करें तो इसकी प्राइस आपको देखने को मिलेगी टू थाउजेंड थ्री हंड्रेड। अभी सेल में इसकी और भी प्राइस घटी थी, आप वेट करिएगा जब इसकी प्राइस ज़्यादा घट जाए तो आप इसे परचेज़ कर सकते हैं। अब यहाँ पे आपको उस जो है ना आपको रिमोट मिला था उसको आपको ऐसे पहन लेना है। ये बैंड की तरह आप इसके अपने हाथ में पहन लेंगे और यहाँ पे उंगली में आप फंसा के ये बटन से, ये बटन इसकी मेन बटन है, इसी से मेन चीज़ें करता है। तो चलिए अब इसका फ्लाइंग टेस्ट हम लोग स्टार्ट करेंगे और सबसे पहले आपको इसे स्टार्ट करके दिखा देते हैं इसकी लाइटिंग। लाइटिंग मुझे बहुत ही अच्छी लगी है। जब मैं पूरी लाइट्स बंद कर दूंगा तब तो इसकी लाइट्स काफ़ी अच्छी होंगी। अब जब एक बार टैप करेंगे आपकी रिमोट में तो ये रिमोट ऑन, ऑन, ऑन होने के बाद अपने आप कनेक्ट कर लेगा ड्रोन के साथ। रात के समय इसकी लाइट्स काफ़ी अच्छी होंगी, तो आप इसे रात के तम रात के वक्त जब आप इसे उड़ाएंगे तो काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस मिलेगा आपको। और यहाँ पे जो आपको आपकी उंगली में बटन देखने को मिलती है उसको जब आप प्रेस करके ऊपर उठा रहेंगे तो ये अपनी हाइट एडजस्ट कर लेगा। उसी को बटन को दबा के आपको इसकी हाइट एडजस्ट करनी है ऊपर नीचे करके। बाकी आप बिना बटन दबाए इसे सिर्फ राइट लेफ्ट घुमा पाएंगे। इसकी हाइट एडजस्ट करने के लिए आपको बटन को प्रेस करके इसे अपना हाथ ऊपर नीचे करना है, तो ये ऐसा उड़ पाएगा। देख सकते हैं। तो ऐसे इसकी कुछ फ्लाइंग टेस्टिंग है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को आप लाइक शेयर सब्सक्राइब जल्दी से कर दीजिए।